तो गाइस देखो Game sense के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं, क्योंकि Game sense इस गेम में इकलौती एक ऐसी चीज़ है जो अगर किसी बंदे के पास नहीं होती है ना तो वो एक अच्छी खासी लॉबी में है ना कभी भी सर्वाइव नहीं कर सकता है। सपोज करो आपकी क्लोज रेंज है ना ठीक ठाक है, ज़्यादा अच्छा आप मार नहीं पाते हो और आपकी मूवमेंट्स भी इतनी कोई खास नहीं है, लेकिन गाइस वहीं अगर आपकी जो Game sense है ना वो नेक्स्ट लेवल है ना तो आप अच्छी से अच्छी लॉबी में है ना भाई सर्वाइव कर जाओगे। एंड वहीं गाइस अगर आपकी क्लोज रेंज अच्छी है, आपकी स्प्रे भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, आपके पास DEVICE भी अच्छा है, लेकिन गाइस Game sense अच्छा नहीं है ना, तो एक अच्छी लॉबी आती है ना, आपको पता चल जाएगा कि आप कहाँ स्टैंड करते हो। कभी कस्टम्स खेलोगे ना तब पता चलेगा कि आप कहाँ स्टैंड करते हो। वहाँ पे भाई देखो बहुत जल्दी है ना बंदे तुम्हें वाइप कर देंगे। और यही रीज़न होता है कि कोई भी कॉम्पिटिटिव प्लेयर है ना इतनी ज़्यादा फैंसी मूव्स नहीं करता है, वो फास्ट मूवमेंट देके ऐसा तुम्हें दिखाने की कोशिश नहीं करेगा कि यार वो बहुत ज़्यादा खतरनाक खेलता है, जैसे हम क्लासिक प्लेयर्स करते हैं ज़्यादातर मोन्टाज वाले। वो बातें बहुत कर ली, इस वीडियो में रहने वाली है Game sense के लिए कुछ top five tips and tricks जिनको फॉलो करके तुम अपने Game sense को इंप्रूव कर सकते हो। तो without wasting any more time let's get started. तो गाइस जैसे कि टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियोस में मैंने तुम्हें कई बार बताया होगा कि जब भी तुम किसी बंदे को नॉक करते हो तो ट्राई करो कि स्क्वाड पे तुम पुश डाल दो ताकि तुम्हारे पास एडवांटेज रहे और तुम उस स्क्वाड को वाइप कर पाओ इजीली। अब यहाँ पे देखो बंदे ने ना मुझे नॉक कर दिया था और टीम के ऐसा नहीं दो बंदे डाउन कर दिए, उसने एक बंदा डाउन यहाँ पे किया, तो मैं पीछे जाता हूँ रिवाइव करने के लिए और बंदे अच्छा खासा खेल रहे थे, मॉली वगैरह फुल कर देता है ताकि हो सकता है भाई फिनिश हो जाऊँ मैं। और मॉली तुम देख सकते हो कितना पास आके लगी है ना भाई मेरे, ऑलमोस्ट थोड़ा सा बच गया था मैं यहाँ पे। बट अब गलती देखो क्या करता है, मैं रिवाइव तो हो जाऊंगा लेकिन तुम देखना बंदे क्या करते हैं। अब ये बंदे को देखो भाई इतनी जल्दी थी ना इसको कि भाई वो खुद की मॉली में ही है ना डैमेज लेके आ गया और ये बंदा भी फिर अंदर घुस गया। अब भाई भले ही कितना भी अच्छा नॉक किया हो, कितना भी अच्छा पुश किया हो, लेकिन गाइस Game sense अगर होता ना तो खुद की मॉली से वो नहीं जलता। वहाँ पे थोड़ा सा वेट करता कि अभी अंदर मॉली है उसको फिनिश होने देता है फिर अंदर घुसेंगे। तो ये गलती उसने कर दी, तो ये गलती तुम्हें कभी भी नहीं करनी जब किसी भी स्क्वाड पे तुम पुश कर रहे हो बेसिकली। तो गाइस अब यहाँ पे देखो एक स्क्वाड है ना पूरी पोचिंकी से क्रॉस कर रही थी और बग्गी से एक बंदा मैं फर्स्ट है ना डाउन कर देता हूँ एंड फटाफट से कवर में आता हूँ जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड then again एक बंदे को डाउन कर देता हूँ। अब ये बग्गी वाला है ना ये भाग जाता है यहाँ से। अब तुम भी होते तो भाग ही जाते हो, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि तुम्हारे टीममेट्स बचने वाले हैं नहीं यहाँ पे। लेकिन वो बंदा दिमाग लगाता है और भाई पता नहीं कैसा ही दिमाग लगाता है कि अपनी बग्गी को है ना घुमा के वापस वहीं पे ले आता है जहाँ पे अभी इसके टीममेट्स मरे थे। तो गाइस देखो मुझे तो है ना भाई एकदम ये बेवकूफ़ी वाला काम लगा। तुम्हें है ना क्या लगता है कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताना कि उसने ऐसा क्यों किया। मुझे पता है क्या लगता है, उसके टीममेट ने है ना पक्का चिल्लाया होगा कि भाई हम सेफ है, हम रिवाइव हो जाएंगे, that's why वो बंदा घूम के वापस आया। लेकिन गाइस तुम्हें ऐसा नहीं करना है। जब तुम्हें हंड्रेड परसेंट ऐसा लगता है ना कि हाँ यार बंदे सेफ है, बच सकते, तभी तुम्हें है ना वापस आना है अपने टीममेट्स को बचाने, और वो भी तब जब तुम्हें लगता होगा कि हाँ यार एक एनिमी होगा भी तो मैं मार दूंगा उसे। तो ये चीज़ तुम्हें हमेशा ध्यान में रखनी है।
तो गाइस अब ये वाली जो गलती है ना, ये काफ़ी ज़्यादा लोग करते हैं। अब देखो मुझे पता था सामने एक बंदा है ना कैम्प करके रखा हुआ है और उसको भी पता चल गया होगा ऑब्वियसली, मैंने मॉली कर दी, मैं नीड पिन कर रहा हूँ अंदर घर में आके, तो उसे भी पता तो चल गया था कि बंदा आ चुका है। लेकिन फिर भी भाई बंदे ने देखो क्या करके रखा हुआ है। अब ये चाहता ना गाइस तो यहाँ पे या तो खड़ा हो गया ना मुझ पर टीपीपी ले सकता था और मुझे इजीली मार सकता था, या फिर हो सकता है भाई नीचे कूद के जब मैं नेट पिन कर रहा था तब मुझे मार सकता था, मॉली करते टाइम मार सकता था, या फिर इजीली डैमेज भी दे सकता था। लेकिन गाइस बंदे ने जो है कैम्प करना ज़्यादा ज़रूरी समझा, जबकि मुझे पता था कि बंदा ऊपर है। तो गाइज ऐसी गलती तुम्हें कभी भी नहीं करनी है। जब बंदा तुम्हें लगता है ना कि आ चुका है और उसकी लोकेशन तुम्हें पता है, तो ट्राई करो कि डैमेज दो या फिर नॉक करने का ट्राई करो, या फिर ऐसी जगह पे टीपीपी लो ना जहाँ पे वो बंदा है ना तुम पे रश करेगा तो तुम उसे मार पाओगे। तो ये गलती तुम्हें आगे से कभी भी नहीं करनी है। तो गाइस देखो ये तो तुम सभी को पता होगा कि गलती है ना सभी से होती है। मैं भी गलती करता हूँ कभी कभी, मैं भी ऐसे मरता हूँ ना कि भाई तुम सोचोगे ये क्या नूब बंदा है भाई ये। तो यहाँ पे ये बंदे ने वो गलती कर दी, इसे डायरेक्ट ऐसा पुश नहीं करना था और ये फिनिश भी हो जाता है इजीली। अब इसका टीममेट एक बचा हुआ था तो ऑब्वियस सी बात है वो मुझ पर नीड करेगा या फिर मॉली करेगा या फिर अलग तरीके से मुझे मारने की कोशिश करेगा। लेकिन यहाँ पे ये बंदा भी भाई वही सेम गलती जो इसके अभी टीममेट ने की थी वो वापस कर देता है। और गाइस देखो ये ट्रिपल स्टोरीज हो गई या फिर ऐसी जगह है ना जहाँ से बस थोड़ा सा जाने की जगह होती है, ऊपर चढ़ने की जगह होती है, वहाँ से तो गाइस ये गलती तुम्हें कभी भी नहीं करनी है। और ऊपर से उसे पता था कि मेरा टीममेट अभी जैसा ऐसा मरा है तो मैं भी क्यों जाऊँगा भाई ऐसे। तो ये गलती है गाइस छोटी मोटी तुम्हें वापस से नहीं करनी है। अगर तुम्हारा टीममेट मर चुका है और वो फिनिश भी हो चुका है, तुम उसे बचा भी नहीं सकते, तब तो भाई तुम्हें मॉली करना है, ट्राई करना है, उसको कई अलग तरीके से मारो। अगर नहीं मार पा रहे हो ना तो मैं बोलूँगा भाई फॉल बैक कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, फॉल बैक है ना सब लोग करते हैं। लाइक अगर तुम कस्टम्स वगैरह फॉलो करते हो, तुम स्क्रीम्स वगैरह कभी देखते हो, तो गाइस हर टीम है ना ऐसी होती है जो अगर उसे लगता है ना कि यहाँ पे हम मर सकते हैं तो फॉल बैक कर लेते हो और निकल जाते हैं वहाँ से। तो ये चीज़ तुम ज़रूर से कर सकते हो। तो गाइस क्या तुम्हें पता है कि हॉट ड्रॉप्स पे ना ज्यादातर लोग सर्वाइव क्यों नहीं कर पाते हैं? क्योंकि गाइस हॉट ड्रॉप एक ऐसी जगह है ना भाई जहाँ पे तुम्हें मल्टीटास्किंग करनी होती है, तुम्हें ना मल्टीपल जगहों से ध्यान रखना पड़ता है बंदों का। आप जैसे इस बंदे को ही तुमने देखा अभी भाई मस्त एकदम नीड करने में लगा हुआ है, उसको ये नहीं पता कि भाई पीछे बंदा आ चुका है। और यही रीजन होता है कि ज़्यादातर जो स्क्वाड्स है ना वो हॉट ड्रॉप पे सर्वाइव कभी भी नहीं कर पाती है, क्योंकि गाइस तुम्हें भी पता है हॉट ड्रॉप पे तुम्हारे अलावा तीस बंदे और उतरे होंगे। तो भाई देखो तुम्हें सबका ध्यान रखना पड़ेगा, कोई बंदा कैंप करके रखा होगा, कोई बंदे ने कहीं विंडो पे टीपीपी ले रखी होगी, या फिर कोई बंदा है ना कहाँ पे बैठा होगा छुप के, और तुम जैसे ही ओपन वगैरह में जाते हो या फिर कोई भी गलती करते हो तो भाई तुम वहाँ पे मारे जाओगे। और यही रीज़न होता है गाइस कि हॉट ड्रॉप्स पे है ना जो कैंपर्स है ना वो हमेशा सर्वाइव कर जाता है, क्योंकि गाइस सभी लोग तो फाइट लेने में बिजी होती है और कैंपर्स है ना एक घर पकड़ के मस्त एकदम बैठे रहते हैं और सबको देखते रहते हैं, विंडो वगैरह से टीपीपी लेके सबको देखते रहते हैं। एंड जैसे ही भाई लास्ट एक स्क्वाड बचती है या फिर वो ओपन में आते हैं बंदे बचे हुए, तो उनको मार के है ना आराम से वहाँ से निकल जाते हैं। और यही रीज़न होता है कि कैंपर्स है ना हमेशा सर्वाइव करते हैं एक हॉट ड्रॉप पे। अब गाइस देखो सीधे सीधे बोल देता हूँ, मुझे है ना पर्सनली कैंपर्स बिल्कुल भी नहीं पसंद है। तुम मेरी लाइव स्ट्रीम्स देखोगे ना LOCO APP पे तो तुम्हें पता चलेगा कि भाई मैं कितने ज़्यादा कैंपर्स से मरता हूँ। तो मैं बिल्कुल भी प्रमोट नहीं कर रहा हूँ कैंपिंग को, लेकिन गाइस बस तुम्हें सोचना है कि तुम्हें एक सर्वाइव करना है या फिर तुम्हें किल्स लेके खेलना है, तुम्हें रैंक पुश करनी है, ज़्यादा प्लस लेनी है, तो भाई तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है कि तुम्हें कैसे खेलना है। अगर कैंप करके खेलोगे तो किल्स कम मिलेंगे, ज़्यादा प्लस नहीं होगी और तुम बस मैच जीत लोगे जैसा तैसा करके। लेकिन वहीं अगर तुम मार के खेलोगे तुम्हारी स्किल्स इंप्रूव होगी, तुम्हें प्लस ज़्यादा मिलेगी, किल्स ज़्यादा मिलेंगे, केडी ज़्यादा बढ़ेगी। तो it totally depends on you कि तुम कैसे खेलना चाहते हो। बाकी मेरा तो स्टाइल तुम सभी को पता है, अपन एकदम अग्रेसिव खेलते, मर गए तो मर गए, अगर मार दिया तो सीधा वन we four ही करते हैं। बाकी गाइस तुम्हें मेरा अग्रेसिव गेम प्ले और देखना है, तुम्हें क्लचेस देखने हैं, तुम्हें खतरनाक खतरनाक क्लिप्स देखनी है शॉर्ट्स की फॉर्म में, तो मेरे SHORTS CHANNEL का लिंक है ना तुम्हें कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तुम वहाँ से जाके Subscribe कर सकते हो। वहाँ पर मैं डेली शाम को एक वीडियो डालता हूँ, तुम्हें देखने में बहुत ज़्यादा मजा आएगा, तो Subscribe तुम जाके कर सकते हो। Link is in the description below और कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा पिन कमेंट में। तो यार गाइस यही तक थी आज की हमारी Game sense वाली वीडियो। अगर तुम्हें पसंद आई ये वीडियो तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताना कि तुम्हें इसका पार्ट टू चाहिए या फिर नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पे और भी सिचुएशंस ऐसी बनती है जहाँ पे मैं तुम्हें समझा सकता हूँ कि इस सिचुएशन में तुम्हें क्या करना है, तुम पर अगर कभी ये सिचुएशन आती है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताना अगर और भी वीडियोस चाहिए। बाकी लाइक नहीं किया तो गाइस लाइक कर देना, क्योंकि यार लाइक तुम करोगे ना तो और भी ज़्यादा लोगों की हेल्प होगी, प्लस मेरी भी हेल्प हो पाएगी, तो कर देना यार भाई के लिए लाइक। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.